चंदर प्रकास उर्प चंदू अभी आपिस से घर आया ही था कि उसकी छोटी साली का पोना गया बोली कैसे हो जीजू रंजना बोली तब चंदर प्रकास की सबसे छोटी साली थी मैं तो बस ठीक हूँ अपनी कहो चंदू बोला मैं भी ठीक हूँ जीजा पर आपके मदद की जरुवत है रंजना ने कहा तो इसमें कौन सी दिककत है मैं जानता हूँ तुम्हें बच्चा होने वाला है जब कहो तब मैं दीदी को भेज दूँगा दरसल रंजना को बच्चा होने वाला था इसलिए वा परेसान रहती थी उसका पती बाहर ड्यूटी पर रहता था डिलीवरी का टाइम पास होने के कारण उसे मा के पास गाओं में छोड़ दिया था रन्यना की सास बहुत लालची थी और ननत तो उससे भी बड़ी दुश्ट थी पर रन्यना पती के प्यार की वजह से किसी को कुछ नहीं कहती थी इसलिए जब चंदू ने कहा कि दीदी को भेज़ दू तो रन्यना भोली नहीं जीजू यहां का हाल तो आप जानते ही हो मैं किसी भी तरह से दीदी को यहां बुला कर उनका अपमान नहीं करवाना चायती नंद हमेशा ही ताना देती रहती है रन्यना ने जीजा को समझाते हुए कहा पर तुम तो कह रही थी कि सास दबाव डाल रही है कि मैं के से किसी को भुला लो चंदू बोला वा तो अब भी कह रही है जीजा रन्यना ने जबाब दिया चंदरप्रकास ने चाय पीते हुए कहा यार तुम कहना क्या चाहती हो साफ साफ बताओ कभी कहती हो कि मैं कैसे बुलाना है फिर कहती हो कि दीदी को मैं ना भेजू या कैसे संभव हो सकता है तब रंजना ने कहा जीजा मेरे यहां ससुराल में देवर और ससु दोनों का नेचर ठीक नहीं है ननाद और सास को तो आप जानते ही हो मैं चाहती हूँ कि डिलीवरी के समय में इदीदी बनकर आप यहाँ आजाओ एक महिने के लिए प्लीस मना मत करना जी जा मैं जानती हूँ कि आप राम लीला में सुपनका और कैकेई का रोल जब करते थे तो आवरत भी आपकी एक्टिंग के आगे पानी भरती थी आपको आवरत के रूप में देख कर तो कोई यह कह ही नहीं सकता कि आप रियल में आवरत ही हो आप एक महिने तक मेरी दीदी की तरह यहाँ पर रहकर मेरा साथ दो प्लीस चंदु खामोस हो गया वह कुछ कह नहीं पाया क्योंकि जब से उसकी साधी हुई थी वह क्रास रेसिंग छोड़ चुगा था उसकी वाइफ को यानी रंजना की बड़ी बहन को यह बिलकुल भी पसंद नहीं था इसलिए वह अपनी जोलरी और कपड़े आलमारी में बंद रखती थी उसे मर्दों के इस अवरत बनने वाले शौक से तो पिलकुल ही नफरत थी और आज रंजना उसे अवरत बन कर आने को कह रही थी अब चंदू बिशारा क्या करे वह तो बिलकुल ही धरम संकट में फस गया था एक तरफ वाईब थी जिसे क्रास डेसिंग की नाम से ही सक्तन अपरत थी दूसरी और साली जो उसकी मदद मांग रही थी दरसल रंजना का पती चंद प्रकास का दोस्त था रंजना ने प्यार किया था फिर शादी ने चंदू ने ही कराई थी रंजना की बात पर काफी सोच पिचार के बाद वह बोला कि वह आफिस से छुटी तो ले लेगा पर उसकी नाम के आवरत के ड्रेस का इंतजाम कैसे होगा तब रंजना ने कहा जी जा वह सब आप मेरे उपर छोड़ दो मैं सारा इंतजाम कर दूँग चंदू अभी रंजना से बात कर ही रहा था कि चंदू की वाइफ आकर बोली चाए जल्दी से खत्म करो घंटे भर से पी रहे हो और हाँ मुझे नहीं जाना रंजना के ससुराल में ओके जानू मत जाना चंदू बोला और फिर बाहर आ गया और रंजना से कहा मैं तो छुट्टी के लिए कल ही अपलाई कर देता हूँ बाकी का इंतजाम जो भी है तुम करो रंजना खुस हो गई फिर क्या था अगले ही दिन चंदू प्रकास ने आफिस में छुट्टी के लिए अपलाई कर दिया और उसी दिन छुट्टी पास भी हो गई उसे एक महीने की छुट्टी मिल गई थी तीन दिन के बाद चंद्प्रकास को आफिस में एक पारसल मिला जिसे साली ने भेजा चंद्प्रकास ने आफिस का कमरा बंद किया और पारसल खोला उसमें चंद्दू की नाप का ब्लाउस, साड़ी, ब्रा, पैंटी, पेटी, कोट, मेकप का सामान, ज्वेलरी, लिप्स्टिक, पिंदी, सिंदूर, पायल, बिचिया सारी चीजे थी जो अवरत इस्तेमाल करती है उसमें गुबाहे का एक पैकट भी था, जिसमें पानी भरकर चंद्द्रकास को बूप्स बनाने थे चंद्रकास ने पैकट से ब्लाउस को बाहर निकाला, पिर पहन कर चेक किया हुआ, एकदम फिट था साम के समय जब चंद प्रकाश घर गया तो वाइफ ने कहा तुम छुटे लेकर कहा जा रहे हो हाँ वह आफिस की ओस से एक इस्पेशल काम है बिदेश जा रहा हूँ वाह बहुत अच्छी बात है तब तो मेरे लिए कुछ ले आना वाइफ ने कोसो कर कहा अगली दिन चंद प्रकाश जब आफिस में बैठा था तब ही रण्यना का पून आया वा बोली जीजा लेडीज पर्स खोल कर देखा क्या अभी नहीं चंद बोला जब उसने पर्स खोला तो उसमें कुछ दवा थी या क्या है पताओ तो रण्यना तब रण्यना बोली जीजा ये दवा खालो इससे आपकी आवाज पतली हो जाएगी सरीर कोमल हो जाएगा यहाँ आप दीदी बनकर अहोगे तो मेरे पास ही सोना पड़ेगा यह दवा आपके फुर्शांग का तनाव समात कर उसे छोटा कर देगी आप यहाँ मेरी दीदी बनकर रहना दवा नीमित लेते रहना ओके चंदु दवा रोज लेने लगा उसका सभाव और सरीर आवरत की तरह होने लगा वा कोमल हो गया सरीर मुलाइम हो गया बाल कम होने लगे एक दिन वाइफ ने टोग दिया तुम ये मेरी ब्रा को क्यों छूते रहते हो पहनोगे क्या चंद प्रिकास को लगा चोरी पकड़ दी गई है वा दिखावा करने के लिए लैपटाप लेकर पैट गया और कुछ सर्च करने लगा इधर रंजना का कोन आया बोली जी जा चार दिन बात की तारीक मिली है डिलिवरी की आप रेडी रहो ओके चंद बोला मेरी छुटियां दो दिन बात सुरू हो रही वेरी गुड रंजना ने कहा यहां मैंने आपके लिए फुल अवरत बनने का सामान तयार कर रखता है चंद बोला क्या मतलब जी धे सारे अवरत के कपड़े में कता सामान और जो भी एक अवरत को चाहिए सब है यहां आईएगा तो देखिएगा मेरी प्यारी जी जी परसो जाना है हो के मैं आपका सूटकेस तयार कोती हूँ परेशान मत हो विदेश इस्पेशल ड्यूटी पर जा रहा हूँ वहां पर यूनिफार मिलेगी पहनने के लिए वह बोला फिर ठीक है मुझे फोटो भेजना आप इस्पेशल यूनिफार में चंदू की वाइफ ने कहा अब यह तो चंदू ही जानता था कि वह के स्टूटी पर जा रहा है और कौन सी यूनिफार पहननी है कर दो दिन बाद चंदू घर से निकला सीधा ओफिस गया वहां अपना सूटकेस अलमारी में रखा फिर रंजना का भेजा हुआ पार्सल लिया वह बाजार से एक लेडीश थैला लिया और एक होटल में आ गया यह होटल बस स्टेशन के पास ही था होटल के कमरे में वह गया फिर वीट क्रीम को इस्तेमाल करके अपना पूरा सरीर साफ किया जब चंदू नहाया, तो उसके बाल साप हो चुके थे, उसने बरा पहनी, पहन्टी पहनी, रजिना ने बूपस के लिए बैलून दिया था, पल उसने सिलिकन के बूपस मंगवा लिये थे, वही पहन लिए, फिर लेकप किया, जेली पहनी, साड़ी बलाॉस पहन कर वा पुरी का नाम चांदनी ही था, फिर चांदनी ने अवरत की तरह एक मूँ पर टफड़ा बांधा, कंदे पर लेडीज परस लटकाया, हाथ में थैला लिया, फिर राल रंग के रंग लगे हुए पैरों में हाई गिल सेंडिल डाल कर मठकती हुई होटल से बाहर निकली वह बस इस्ट दरसल सजी धजी हुई अवरत को देखकर कंदक्टर इंप्रेस हो गया था, चांदनी बस में बैटे, कुछ देर बाद एक नव युवक आया, वो भी चांदनी के बगल वाली सीट पर बैट गया, चांदनी ने गेस किया, वह बार बार तिरशी नजरों से चांदनी के किया और फिर आराम से बैट गयी